Assalamu alaikum my youtube family कैसे हैं आप सब उमीजा कि आप सब ठीक होंगे मैं अभी alhamdulillah बिल्कुल ठीक हूँ और अभी मुझी order आया है जी अंडा ब्रेट को सुबर सुबा आज बड़े दिनों बाद जो है जी order आया है इस टाइम पर यही मुझे शाम में तो आते ही है लेकिन दिन में ज़रा कम ही आता है लेकिन आज यह order आया है अंडा ब्रेट को मुझको मुझको सब्दी आ गई है यह देखें यह अंडे भी आज कल पता नहीं किस किसम की अंडे है कोई समझ नहीं आती है मुझे तो समटाइम ऐसे लग रहा होता है कि मैं कोई प्लास्टिक का अंडा बना आजी है अजीब से इनका पकने का भी सिस्टम है समझ नहीं आती है आप लोगों के साथ भी ऐसे ही होता है तो प्लीज बताईएगा और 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 क्या कहना था मैं यह आपको और मुझे आपको कुछ भी नहीं कहना था जस्ट दिन का पहला ओर्डर मैंने का आपके साथ करूँ जो कस्टमर है उन्होंने ऑर्डर में में मेंशन किया हो है कि प्लीज ब्रेट को जो है वो ऑईल के साथ अज़ा सेख के दे हलागे मैं नॉर्मली भी ऐसे ही सेख के देती हूं कोई ना भी लिखे दो अब मुझे नहीं पता के हो सकते हैं बाद लोगों को ऐसी ब्रेट ना पसंदो लेकिन मैं खुद भी ऐसे खाती हूं और वह ऐसे ही बना के देती हूं तो यह तो खैब स्पेशल लिखते हैं हलागे यह भी तक्रीबन मेरे रेगुलर कस्टमर हैं यह अक्सर मुझे नाश्ता ओर्डर करते हैं उन्होंने हर बार यह लिखना होता है कि ब्रेट को आइल के साथ जो है वो टोस करके दें तो यह वही बात है कि अच्छी बात होती है कि वह दिख भी देते हैं ताके मुझे भी याद रहता है बादवफा इनसान के देन से निकल जाता है लेकिन यह कि मैं ब्रेट होती हूं तो मैं इसी तरह टोस्ट करके ही देखती हूं जैसे कि आपने सेंड़्वीचीज भी देखता है यह था जी आज का हमारा पहला ओडर बाकी यह जी कि थोड़ा सर्दी आ गई है मैंने भी एक ठाप सी जैगड पहन ली है मुझे जो है फुल स्वैटर वगारा मुझे नहीं पसंद यह पहन के काम नहीं होता मुझे यह फुल बाजू नहीं पहने जाते मैं गर्मी हो में बिलकुल इतने बाजूई पहनती हूँ और अभी मैं इनको भी यह यह कर रही होती हूं कि मुझसे काम नहीं होता एक आदत होती है बाज लोग कर लेते हैं काम स्वैटर पहन के भी सारा मुझ मेरे से नहीं होता तो अभी मैंने हाफ पैनी है तो आगे पैनोंगी टोपी भी पैनोंगी जारा कुछ पैनोंगी जब ज्यादा सर्दी आजेगी लेकिन अभी फिल हाल नहीं है अभी दूप बलके निकल यह यह सोच नहीं हो तारी दूँ सुबा के टाइम जब उठी थी तो उस वकत लग रहा जादी और पाने की बॉटल गरम करके उनके बिस्तर में रख दी ताक उनके पाउं वगयरा जो है वो गरम रहे क्योंकि वह काफी वाकि में ठंडे होते हैं उनके हाथ-पाउं असल में वह सारा दिन वुजू करते रहते हैं यह उन्होंने जब भी वाश्रूम जाना है उन् और मैं हलाके मना करती हूं क्योंकि आपको पता है गैस इस्यू है गीजर लगवाया हुआ है लेकिन उसके बावजूद जब गैस नहीं है तो फिर जाहरी बात है गीजर भी काम नहीं करता तो थंडे पानी से ही व्जू करती हैं जब गीजर नहीं लगा हुआ था तब भी यहां जब आपको तो वैसे ही माफ है आप तहीं अमम कर लिया करें कुछ नहीं होगा लेकिन उनकी एक आदत है उनकी रूटीन है उनकी तो वह रात को भी जैसे हैं मैंने उनके हाथ देखे तो बिल्कुल बरफ हुए थे तो मैंने उनका आपको वाकी ठंड लग रही होगी तो मैंने फटा-फटा आप फिर पानी कोईल करके यानि वह बॉटल जो होती है हॉट बॉटल उसमें डालके मैं विस्तर में उनके रख देती हूं तो उससे यह है कि वह काफी अच्छा मैसूस करते हैं क्योंकि गैस तो होती नहीं कि हम लोग हीटर बगरा चलाएं या करें वैसे भी वह पसंद नहीं करते हीटर अगर गैस आभी रही हो तो नहीं लगाने देते तो फिर मेरा मैंने उसका हल यही निकाला होगा है कि मैं अब पूरी सर्दियां मझी अब यही करना है कि डेली मुझे रात को पानी की बॉटल गरम करके उनके बिस्तर में एक तो मैं र क्योंकि मैंने रात को उनकी जो करनेशन देखी कि वही उनको थोड़ा एक्स्टर जाहरी बाते सर्दी लगती हैं मरीज भी हैं तो मैंने रात को ही निकाल के थरमस वगारा दो के उसमें बॉइल पानी करके डाल दिया हुआ था तब ही मैंने उन्हें बताया है कि आपने यह पानी पीना है मैंने इसमें डाला हुआ तो बहुत खोश होएं अब यह कि सारा दिन भाकी काम होगा साथ साथ मेरी यह ड्यूटी भी शुरू हो जाएगी कि मुझे जब पानी खटम होगा मुझे उसको बॉयल करके इसमें डालना होगा क्यूंकि जैसे मैंने आपको बताया हुआ मैं तो पूरी बाटलु टानी हैं और यह अगय JUL लेती हूदानी अब निया काम सब्सक्राइ से तो आपके घरों में भी बज़र्व लोग हैं उनके लिए आप लोग इसी तरह गरम पानी और यह इंतजाम कर सकते हैं और यह सबसे बैस्ट है मैं आपको इसलिए याइडिया दे रही हूं कि जहरी बात है गैस होती नहीं है तो बंदा क्या करें जिनको ज्यादा सर्दी लगती है तो आप यगीन करें कि यह इतन जिसर इनका गरम ही होता है और वो सारी राज जो गरम रहता है तो आप लोगों के लिए भी यह चोटा सा आइडिया है कि अगर आप किस पास भी कोई ऐसा है जिसको के गरभाईश की जरूरत है और वो वैसे तो सभी कोई होती है लेकिन खैर मुझे नहीं पसंद यानि मैं मैं तो रात को भी कंबल और वो लिहाव उतारा होता है मैंने लेकिन यह कि जो बुजर्ग हजरात जो हैं फैमिली मेंबर हमारे ऐसे हैं जिनको कुछ जरूरत हो तो उनके लिए यह बेस्ट आइडिया है कि उनका बिस्तर गरम रहे तो आप भी सिद्र अगर आप यगीन करे मेंरे जर्ब के जैसे बोटल नहीं थी तो मैं जो पर अवनी बोटल में इसमें भी घरम पानी करके डाल के उसको कपडालऄा के मी रख़़ देती थी कि चलो इनको थोड़ी साली हो जाएगी, अभी है बोटल तो मैं उसमें डालके उनको पानी रखती हूं तो यह थी आज की आपके लिए एक छोटी सी टिप और मुझे लगता है राइडर देखूं आगे की आया है मुझे आज के दिन का दूसरा और जिसमें हैं के फ्रायड चिकन पीजा टोस्ट तो ईक़िसी ने मुझे चा था जिए आप हमारे साथ रेसेपी शेयर खेरें तो उनके लिए यह रेसेपी में शेयर करती हूं प्राइड चिकन पीजा टोस्ट थी क्योंकि राइडर भी लग चुका है और हमें जिल जिल दी काम करना है यह मैं अपनी हांडी बना रही थी आज मैंने बनाया है जी गोपी गोड तो मैं उसको चेक करें कि मैं इसको इधर कर लेती हूं ताके आपको इजिली जो है वो नजर तब हुआ अगर। पीजा टोस्ट को मुझे व्याद आ गया है कि मुझे ब्रैड दी मंगवानी है कि कि हासरी पड़ि आपके लाजिए नहीं है तो मैं फ्रेश ही मगवाऊंगी और खेर मुझे मसरा नहीं है जैसे ही मैं आउडर करूँगी वह मुझे ब्रेट जो घर पे दे जाएंगे लाग दो तीन दें बंद था मैंने चीज जो था वो फ्रीजर में रख दिया था तो वह अब सकत हुआ हुआ है लेकिन बार आप देखते हैं क्या करते हैं लोग तो यह बनाने लगे हैं जी हम पीजा टोस्स यह हमारी ब्रैड है आपको नजर आना चाहिए क्योंकि मुझे बा है क्या नहीं होगा तो पीसे देखों एक जैसे उपर आजिए अब यह जी मेरी वही सॉस है जो मैंने आपको उस दिन पीजा सॉस बनानी सिखाई थी जो के मेरे चैनल पर अल्लेडी मजूद है अगर आपने नहीं देखी तो प्रीज आप जाकर देख लीजिए गा यह लग अच्छे से चलो बाद में उठाते हैं अब जो हो गया जल्दी जल्दी अब यह देखें यह मैंने चिकन जो बॉइल करके रखा होते हैं अपने लिए सेंट्विच के लिए मैं वही चिकन यूज करती हूं इसमें शिम्ला बेश भी होती है और साथ में सारे स्पाइस भी ड जाल लिए है यह देखें टमांटर भी इस पे आगे अब शिम्ला में चॉल्डी इसमें है थोड़ा सा मैं इसमें जो हरा प्यास होता है वो जर्णा सब बिल्कुल जस्ट एक दो पिंच अब डालूंगी थोड़ा से टेस्ट के लिए मैं डालती हुआ हुआ है कि आपको पत है कि आप पीजा पे जो है वो सॉस वगयर यह जो है टॉपिंग में हम लोगया बी लगाते हैं लिए जस्ट थोड़ा सा मैं इसको करने के लिए तो मैं फोड़ा सा मिउनिज़ इसमें डालूगी थौड़ा सा कैचाप इसमें डालूगी मैंने रसेपी पहले भी दिया है या अब आप लोगों नहीं मिलती है या क्या इसाब आप इसमें जाल दीया ठीक है कैचप भी हो गया अब जाब देखने हैं कि ट्रेय में मेरी सारी चीजें कटी भी पड़ी होती है अगर मुझे कुछ भी जुरूरत पड़े तो अब हम इस पर डालेंगे यह चीज अल्ला करें कि यह ढल जाए है क्योंकि यह बिल्कुल हुआ हुआ है तो दो तीन दीन आपको पते ही है मेरा किचन भी बंदी था इस वज़ा से मैंने फिर उसको उपर रख दिया था कि जब काम ही नहीं है तो मैंने खाने भी सारे उपर रख दी थे के विए काम नहीं है तो यह नौँ हो कि यह मैंने इस पर डाल दिया जी चीज करके मुह में डाल ली है प्रीज कोई कमेंट ना करें कि आपने खुद क्यों खा लिए उन घर में काम करते हैं यादत है इस्पेशलि जब में सलाथ बना रही होती हूं तो मैं वह तुजरूर साथ-साथ ख़ई जाती है अब यह देखें जी इसको मैंने किया बन और यह डाल दिये मैंने इसके उपर कि आपको पते पीजे के उपर वह लाजमी होता है तो पीजा सेंड्विच में भी इसकी जो है टेस्ट जाना चाहिए अब यह मैंने एक अंड़ा लिए उसको मैंने फैंट लिए और इसमें मैंने डाला है नमक अब इसको मैं करूंगी अंडे में डिप दोनों तरफ से आपकन पीजा कर दोना ना जोना नमकर दोना आपका मैं गदिए व्रीये यह रही वकी के आपके टाला की आपके तो रहा है तो पर पाहिए बगद के अंड़ा फाहिए एक जोड़ा जोड़ा है हम कर लेते हैं घास साफ और आपको पता है किचन में काम करते हुए दर रखा हाथ वैसी दुलते हैं तो आज हमारे साफ ही होते हैं जब हम काम करते हैं नते हैं अ और अ आपको आपको नगको नगार आपको नगको नग्या, वैसा नगक बाते हैं तो नग्या मुझ म काम करते हैं पक्या रड़ी उन पम आपको आपको तो यह हो गए हैं जी हमारे पीजा टोस एड़ी अब हम इसको बीजमें से काटें लिए इसमें आपको चिकन ही चिकन नजर आए न ऐसा यही है कि हम चिकन डाल के नहीं देते हैं हम फुल चिकन के साथ देते हैं अब जो नेक्स्ट और मुझी आया है वो आया है जी एक बॉइल डेग और प्राठा अंडा आए अब ही पहले तो मैं यह पैक करूं और उससे पहले में तो बॉइल एग रखों किसे बॉइल होता है रात को भी जो मेरा रेगुलर और आया था बॉइल डेक का तो बिल्कुल एंडाइम पे आया था जब मेरा जो रेस्टोरंट है वो बंद होने वाला था तो मैंने फॉरण फिर मैंने वही किया था कि जब और दिया तो मैंने अंडा जो था वो उसमें पानी अंडों के साथ बेच दिया था मैंने का इसी तरह से जा सकते हैं कि जाते जाते वह हो जाएंगे बड़ा अच्छा इडिया में मिल गया है वाइल एक देने का जो कि मैंने आपको पहले भी आपके साथ किया है तो यह हो गया भी हमारा और रेड़ी तो मुझे लगता है राइडर आगे हैं मैं उसे पर पकड़ा कि होगी और फिर आके मैं दूसरा जो है वह त्यान करूंगी इसको परने मैं एडिक्टू डिवर करूँ यह मेरी रेगुलर कस्टमेर है और यह अकसर मुझसे यह टोस्ट लेती है मैं आई देख और यह तो मैं दे आई होगी और यह मेरा जो है अपना खाना टुकुल रैड़ी है वैसे इसको बेख लूँ अभी मैं चीजें बाद में उठाओंगी क्योंकि अल्रेडी ओडर आगे होगे अभी राइडर असाइन नहीं हुआ लेकिन यह के और जो राइडर बाहिर आया मैंने उंसे पूछा है मैंने का भाई आपको उतनी है साइन हुआ तो बुल्ला कि नहीं गाए मुझे नहीं हुआ लेकिन मैं 2 मिनिट वेट करता हूँ हो सकता है मुझे यह साइन हो देगे आपको बना के देदी हूँ तो वोपोली देखते है क्या होता है एक और तो मैं उसके दे आई हूं जो उसका ओर था लेकिन दूसरे के लिए मैं उसे बता आई हूं कि मेरे पास आई हूं लेकिन राइडर नियर्भियस आई है तो अब यह देख लें है माशाला से क्या है आज जूस्डे है और आज यह है कि अभी सुबा का यह मेरा तीसरा ओर आ गया है तो देखें ओर्डर में यही होते है कम ज्यादा होते है मुझे भी दिन में कोई इतने खास ओर व तो वही बात है कि मैं थोड़ा सा भी रिलैक्शिस सेंस में होती हूं कि मुझे पता है कि जितनी मेरी जुरूरत है अब मुझे उतनी ओर आ जाते हैं तो इन अफ है मेरे लिए मैं इतना वो नहीं करती हूं प्र虚ुअ करें प्रशो है अब है मैं आपके सांथ अपने अपना जो मैं आपने पेड्विज की वीडियों जो है शीर कर नहीं करने के के में आपके सांठ शेर करूं कि आप लोगन ako P रेस कस तरा से बनाना है और उसको फिर किस तरह से चलाना है तो मैं अभी बैठी उसी पर वीडियो बना रही थी छोड़ी सी रही थी बस लेकिन फिर वही बाद आगे हैं तो मैंने का वह बाद में कुझी डियू करती हूं पर फिर वही बात है कि इन ओर के बिलाने के पिछे जो मकसद है वह आपको आइडियास ही देने होती हैं अभी आटा भी गूलती हूं फिर आटा खोड़ा है नहाएं तो नहाएं आएं तो एक साथ ही प्राटू-प्राटू के और आजाते हैं तो फिर करना पड़ता है सबस्क्राइब जो दो लिए आपके देखने मेरे घबले आप से बतों के दर्मियान मुझे बिल्कुल भी याद लेगाता कि मुझे करना किया है अब मैं बना रही हूं प्राठा प्लस अंडार और अभी मैंने जा कि देखे रहेगा तो साय नहीं हुआ हुआ हथा मैंने का दे मैंने ओर्डर दिया नहीं है और मैं जो हूँ अब आमलेट बनाऊंगी अभी अंडा मैं आपको खाऊंगी उफ अला यह मुझे खाना पड़ेगा मेरी गलती की सदा है यह मुझे ही बिलेगी मैं गोबी के साथ अग्डा की साल लगा दूँगी जो खाना खाऊंगी तो बाराज जी अब प्राठा वहार अमलेट बन जाएगा तो यह देखें कि वीडियो बनाना कोई आसान काम नहीं होता मेरे लिए जब मैं वीडियो बनारी होती हूं क्योंकि साथ साथ मुझे और्डर भी देखना होता है फिर वही बात है बात भी करनी होती है अब यह देखेंगे ले आई हूं मुझे बसना नहीं है मेरा समान सब प्रता पड़ा होगा तो मुझे वह बसना नहीं होगा कि अगर अगर आप गया है तो कोई बात नहीं हम इसको बना लेते हैं आप आम अमलेट बना लेते हैं अब आप अच्छे से बॉइल हो जेगा राइजर अभी तक असाही नहीं हुआ पहले बना राइजर जो हो मेरा चला गया है उसने देखा होगा थोड़ी देर के बही मुझे नहीं लगा तो वो दूसरा ओर उसका ड्ले हो रहा होगा तो वो चला गया कि अब आप आप यह देखे कि मैं पस्तीजे कटी अफ़ी पड़ी होई हैं तो मुझे मस्टा नहीं है मैं फट आफट टोमाटर डाला प्यास डाला है अरा धनिया डाला है इतना बड़ा बड़ा क्यों हा गया इसमें तो यह डाल के और इसमें बस्ताशना नहीं आख मेरा मुझे रहते हैं अगर मैं इस पुन के साहा डालू जालूँ तो मैं इस पॉनों के साह डालूगी तो मुझे आदत है ये देखे ना बाजू इतना तंग करते हैं अभी सद्री आ गई है जो लो तो मौसम चेंज हो गया तोड़ा जी है कि चलो दुपट्टा जो है वो सर पे रह जाएगा क्योंकि अब दुपट्टे के साथ ताम हो जाते है तोड़ा बहुत गर्मी में तुम्हें बिल्कुल नहीं कर से उसके लिए अडवांस में सौरी जिनको बुरा लगते है इदर मैंन ट्रओया में लेटे कि उन्होंने में लेट से ओरह किया जब नरम सेसे को ड्रुआ के साथ वहरु सांथ प्राथा लेकिन इसको मैं यह घीम कर दो एक लिएविक करते हैं की फ्राथा मैंने लाट बारेऊ प्राथा के साइज वही रखती हूं अंडा जो है वो में एक कर दीती हूं और उसके साथ में आमनेट बनाऊंगी त्यार जिसके हमने मिस्टेक कर दी थी अंडा बना के बैड़े ली थी मैं असमें नीचे बॉइड है रिखा वादा और मैं सम्टाइम इसको गलत ही पाढ़ लेती हूं किये वी हमारा क्राथा राइडर असाइन हो गया है अब ऑब आपकर तो से हवी अजयर रिस्टोरेंट होने वाला है क्लोज और लास्ट ओर आ गया है चतब सके साथ और लाल लोपिया राइडर असाइन हो चुकर है तो मैंने सोचा के चलके यह एक भोड़ा सवीज बिद्ल आज बस सुबह जो तीन ओडर आयते जो मैंने आपको बताए है बस वही आयते इसके बाद जो है अभी एक ओडर आये और अभी तस मिनट है और मेरा रेस्टोरेंट क्लोज होने में तो यह था जी मेरा आज का अफनी ओडर राइडर जो है वो पांच मिनट पे आया है अभी मै अभी हम त्यार कर रहे हैं लोगी अभी गरम हो रहा है असलों में खुड़ोसा फ्रीज था तो इसको ताइम लग रहा है लेकि में फोल जाया है तो इसके आने का साग हम रहा हो किता है गरम तो मुझे दीजिए इजाज़त एक क्वेस्चिन हुचा था जो मैंने आज वीड प्लायर सा बना करें लोगों को दीला होगा है और उसी कित्रू वो काम कर ली है अब आप यह दिखने कि उन्हों को पेज भी बनाना नहीं आता ना उसको यूज करना आता है वोई पी ऐसा वो वर्ट से पर स्ट्रेटस में लगाती है कुछ भी नहीं करती है लेकिन वही बा आप नहीं मुझे आया भी तर कि वह कौन सी वारी यूज वैसे तो खुली लेती है वही बात है जो फैक्टरी में जहां बनती है वहां से शाइद लेती है और वही वह यूज करती है पटी जो है रोल पटी वाव एक जो नॉर्मल यानि जैसे जो पटी होती है उससे बाकि फिर इंशाला मिलती हूँ आपसे गर को बनी पता जाजता है तो मैं जरूर आपको जवाब देती हूँ अब मुझे दीजिए इजादे इंशाला मिलती हूं नेक्स वीडियो में अलाहाफिज